कई बार हम लोग बहुत बड़ी एवं बहुत छोटी-छोटी संख्याओं को देखते हैं। इन संख्याओं को लिखना और पढ़ना दोनों ही मुश्किल है। जैसे सूर्य से पृथ्वी की दूरी, देखिए कितनी बड़ी संख्या है, इसे लिखने में भी परेशानी है और पढ़ने में भी परेशानी है। सूर्य का द्रव्यमान ये केजी में है, किलोग्राम में, कितनी बड़ी संख्या है। इसे लिखने के लिए इतनी जगह की भी जरूरत होगी, लिखने में भी परेशानी है और पढ़ने में तो है ही। उसी तरह से आप छोटी संख्याओं की बात करें तो ये एक उदाहरण है कागज की मोटाई, ये भी बहुत, ये बहुत छोटी संख्या है। लाल रक्त कोशिकाओं का औसत व्यास, ये भी काफी छोटी संख्या है। इसे भी लिखना, बार-बार लिखना और फिर इसे पढ़ना एक मुश्किल का काम है। पौधों की कोशिकाओं का औसत व्यास, ये भी देखिए कितनी छोटी संख्या है। तो हम देख रहे हैं कि इतनी बड़ी-बड़ी संख्याएँ और इतनी छोटी-छोटी संख्याओं को लिखना और पढ़ना दोनों काफी मुश्किल है। तो इसका एक समाधान निकाला गया, इन्हें मानक रूप में आ, लिखने का चलन हुआ। तो किस तरह से हम इसे मानक रूप में लिखेंगे ताकि हमारा लिखने में भी सुविधा हो जाए और पढ़ने में भी सुविधा हो जाए। आज की कक्षा में हम यही सीखेंगे आ, कैसे बड़ी, बहुत बड़ी संख्याओं का मानक रूप में लिखा जाए और कैसे बहुत छोटी संख्याओं को मानक रूप में लिखा जाए। बहुत बड़ी संख्याओं का मानक रूप, आइए देखते हैं किस तरह से हम बड़ी संख्याओं का मानक रूप लिखते हैं। तो एक उदाहरण ले रहे हैं, सूर्य से पृथ्वी की दूरी, ये है एक चार नौ और इस पर नौ जीरो है, इसके बाद नौ शून्य है। हम जानते हैं कि आ, किसी भी संख्या को हम एक से आ, लेकर दस के बीच की दशमलव संख्या और दस के घात के गुणनफल के रूप में लिख सकते हैं।
तो आइए हम इसे लिखते हैं एक से दस के बीच के दशमलव संख्या और दस के घात के गुणनफल के रूप में। तो एक से दस के बीच इसमें अगर हम लिखेंगे दशमलव संख्या तो ये हमारी हो जाएगी एक दशमलव चार नौ। जब हमने ये दशमलव संख्या लिखा तो अब हमें गुना करना होगा कितने से? देखिए यहाँ से हम गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, यानी ग्यारह अंक के बाद हमने दशमलव रखा है। तो आ, ये हो जाएगा हमारा, इससे गुना लिख करेंगे एक पर ग्यारह शून्य से, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। फिर से गिन लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। अगर एक दशमलव चार नौ को हम इस बड़ी संख्या से, इससे अगर हम गुना करें तो ये फिर इतना आ जाएगा, अर्थात ये क्या हो गया एक दशमलव चार नौ, और ये जो है एक पर ग्यारह शून्य, इसे हम कैसे लिख सकते हैं, दस का घात ग्यारह। तो अब देख रहे हैं कि इस तरह से हमें इतनी बड़ी संख्या को अगर हम इस तरह से लिखें तो काफी सुविधाजनक होगा, और यही इसका मानक रूप है। इसी तरह से अन्य बड़ी संख्याओं को हम व्यक्त कर सकते हैं। बहुत छोटी संख्या का मानक रूप, standard form of very small numbers. आइए हम देखते हैं कि बहुत छोटी संख्या को मानक रूप में किस तरह से व्यक्त करते हैं। आ, इसके लिए एक उदाहरण ले रहे हैं। एक कागज का मोटाई यह है जीरो दशमलव जीरो जीरो वन सिक्स सेंटीमीटर। हमने पहले सीखा है कि किसी भी संख्या को मानक रूप में आ, किस तरह से व्यक्त करते हैं। तो मानक रूप होता है किसी भी संख्या का एक से दस के बीच की दशमलव संख्या और दस के घात का गुणनफल। तो सबसे पहले इस संख्या को हम एक से दस के बीच के दशमलव संख्या के रूप में लिखेंगे। तो इसके लिए इस दशमलव को हम तीन अंक दाहिनी ओर लाएँगे, तो ये हो जाएगा एक दशमलव छह। चूंकि हम तीन अंक दाहिनी ओर लाए हैं इसलिए बटा में हो जाएगा एक पर तीन शून्य।
और एक दशमलव छह बटा, चूँकि एक पर तीन शून्य है तो इसे हम लिख सकते हैं दस का घात तीन। और फिर इसे हम व्यक्त कर सकते हैं एक दशमलव छह गुना दस का घात माइनस तीन। तो ये हमारा मानक रूप हो गया ज़ीरो दशमलव ज़ीरो ज़ीरो वन सिक्स सेंटीमीटर का। इसी तरह से अन्य छोटी संख्याओं को भी हम मानक रूप में व्यक्त करते हैं।